जय हिंद बच्चों। एपिसोड नंबर पाँच electrochemistry NCERT के सवाल हम आप लोगों के साथ सॉल्व कर रहे हैं और ये देख रहे हैं कि NCERT के क्वेश्चंस में से वो कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में हमसे पूछे जा सकते हैं। बिना देर करे शुरू करते हैं। Electrochemistry part-1, जिसके अंदर हम आपके साथ क्वेश्चंस करेंगे, इन टेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो चैप्टर के बीच में दिए रहते हैं। पहला क्वेश्चन इन टेक्स्ट में, how would you determine the standard electrode potential of system Mg plus two Mg? किसी इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालने के लिए हम लोगों को यूज करना पड़ता है स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड में हमारे पास होता है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। बढ़िया रहता है क्योंकि इसके ई स्टैंडर्ड की वैल्यू रहती है जीरो। तो यहाँ हम हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड लेंगे, उसके साथ अपने मैग्नीशियम के इलेक्ट्रोड को जोड़ देंगे। वोल्ट मीटर में जो रीडिंग निकल करके आएगी वो हो जाएगा ई सेल बराबर E cathode minus E anode. और चूँकि यहाँ पर ये हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है तो इसका तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा यहाँ पर जीरो। हाइड्रोजन का स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है जीरो, तो जो ई सेल हो जाएगा वो हमारे पास मैग्नीशियम के बराबर हो जाएगा, जो मैग्नीशियम का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है। और हम यहाँ से अपना इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकाल सकते हैं, यानी कि मैग्नीशियम का reduction potential equal to minus E naught cell, यानी कि जो यहाँ पर वैल्यू निकल करके आएगी उसका माना अगर यहाँ पर वैल्यू आती है टू, तो ई नॉट सेल हो जाएगा, ई नॉट सेल की वैल्यू हो जाएगी टू, तो मैग्नीशियम का रिडक्शन पोटेंशियल हो जाएगा माइनस के टू। अगर यहाँ पर वैल्यू आती है पॉइंट फोर, तो उसका मतलब ई स्टैंडर्ड सेल की वैल्यू हो गई पॉइंट फोर, तो एम जी का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हो जाएगा माइनस के पॉइंट फोर। तो we will make cell of Mg plus two Mg with standard hydrogen electrode and can calculate E standard of Mg as follows, और नीचे यहाँ पे करके दिखाया है। Can you store copper sulphate in a zinc pot? बड़ा पुराना सवाल है, नाइन टेंथ में पूछ लेते हैं लोग भाग, पर चलिए जब कर रहे हैं तो देख लेते हैं। तो नहीं स्टोर कर सकते हैं, कारण क्या है उसके पीछे? क्योंकि रिएक्शन कर जाएँगे आपस में एक दूसरे के साथ। तो ये कॉपर सल्फेट है, कॉपर सल्फेट की जिंक के साथ रिएक्शन होकर के Z N S O four copper बन जाता है। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में ऊपर जेड एन होता है, नीचे कॉपर होता है। कॉपर का रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होता है, तो कॉपर सल्फेट जब जिंक के बर्तन के अंदर रखा जाएगा तो उसका सारा का सारा कॉपर अपने आप को रिड्यूस कर लेगा। कॉपर आयन जो है वो अपने आप को कॉपर में रिड्यूस कर लेंगे। इसका जो ब्लू सोल्यूशन होता है वो डिसअपियर हो जाएगा, क्योंकि वो कन्वर्ट हो जाएगा जिंक सल्फेट के सोल्यूशन में। जिंक में कोई कलर होता नहीं है जिंक प्लस टू के अंदर, क्योंकि उसके पास कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। सामान्य सतह भी तो कोई ऐसा खास था नहीं। बोल रहा है कि इलेक्ट्रोकेमिकल, अ, सीरीज की जो टेबल है उसको कंसल्ट कीजिए और ये बताइए <clears throat> कि फेरस आयन को ऑक्सीडाइज कौन-कौन लोग कर सकते हैं। तो फेरस आयन को ऑक्सीडाइज वो लोग कर सकते हैं जिनके रिडक्शन पोटेंशियल फेरस आयन से ज्यादा होंगे। तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में फेरस आयन से ऊपर के रिडक्शन पोटेंशियल जो लोग भी रखते होंगे वो हर कोई फेरस आयन को ऑक्सीडाइज करवा देगा। This is the electrochemical series. ये रहा फेरस आयन, इसका रिडक्शन पोटेंशियल ये रहा, माइनस के पॉइंट फोर फोर वैल्यू होती है, वैसे भी याद रहनी चाहिए, माइनस के पॉइंट फोर फोर है। तो इससे ऊपर बाकी जितने लोग हैं ये सब इसको ऑक्सीडाइज करा सकते हैं, क्योंकि इन सब के रिडक्शन पोटेंशियल आयरन से ऊपर है, एफ ई प्लस टू से ऊपर है। तो जब इनके साथ आयरन का कॉम्बिनेशन बनेगा तो आयरन को मजबूरीवश अपने आप को ऑक्सीडाइज करना पड़ेगा फेरस आयन में, और ये लोग अपने आप को रिड्यूस करें। कुछ भी हो सकता है, नाइट्रेट आयन हो सकता है, एम एन ओ टू हो सकता है, C R two seven two negative हो सकता है, बहुत सारे हो सकते हैं, ओ टू हो सकता है एसिडिक मीडियम में, तो बहुत सारे हो सकते हैं, F two, C L two, M N O four, N O three minus, O two, बहुत सारे हो सकते हैं। एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर बनाया जा सकता है कि इनमें से कौन-कौन से आयंस जो हैं वो आयरन को फेरस में ऑक्सीडाइज कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा यहाँ पर। मोर देन वन में करेक्ट में भी यहाँ से क्वेश्चन बनाया जा सकता है, जो कि अपने आप में काफी शानदार होगा। आगे चलते हैं 3.4, calculate the potential of hydrogen electrode in contact with a solution whose pH is 10। Solution की पीएच 10 दे रखी है, उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पूछ लिया गया है। पीएच 10 का मतलब H ion concentration 10 to the power minus 10 हो जाएगी, तो एच आयन कंसंट्रेशन होती है 10 टू द पावर माइनस के पीएच, यानी कि 10 टू द पावर माइनस के 10। अब आप इसके रिडक्शन की या ऑक्सीडेशन की जैसी भी इक्वेशन लिखेंगे, यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक पार्टिसिपेट होगा, बस जो हमारे पास नर्स्ट इक्वेशन है उसमें प्लेस कर लीजिए। Equal to E standard plus zero point zero five nine one upon N log oxidise form की कंसंट्रेशन अपॉन रिड्यूस्ड फॉर्म की कंसंट्रेशन। अगर आप प्लस लगाते हैं और अगर यहाँ माइनस लगाते हैं तो रिड्यूस फॉर्म की कंसंट्रेशन अपॉन ऑक्सीडाइज फॉर्म की कंसंट्रेशन रखते हैं। फिलहाल मैंने प्लस यूज किया है तो ऑक्सीडाइज फॉर्म तो उसमें से यही है। हाइड्रोजन के प्रेशर की बात यहाँ पर नहीं की गई है, वैसे तो 1 एटीएम प्रेशर या 2 एटीएम कुछ ना कुछ प्रेशर दिया होता, अगर प्रेशर न दे रखा हो तो 1 एटीएम प्रेशर स्टैंडर्ड कंडीशन मानते हुए सॉल्व कर लेना चाहिए। तो यहाँ पर हम लोगों ने फिर इस एक्सप्रेशन में सीधा सीधा वैल्यू रख ली है। हाइड्रोजन का रिडक्शन पोटेंशियल 0 होता है, point zero five nine one upon N log ten raise to power minus के टेन माइनस के पॉइंट फाइव नाइन वन वोल्ट हो गया। मेडिकल के एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन खूब पूछे जाते हैं, वहाँ पर पूछा जा सकता है, डायरेक्ट यही क्वेश्चन वहाँ पर आ सकता है, कोई बहुत बड़ा है नहीं। 3.5 देख लीजिए, 3.5 क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर एक, एक इक्वेशन दे रखी है। इस प्रकार के क्वेश्चंस खूब रहते हैं मेडिकल के अंदर भी, इंजीनियरिंग के एग्जाम में, मेंस के अंदर आपको क्वेश्चन इस प्रकार के मिल जाएँगे और, आ, नीट की परीक्षा में इस प्रकार के क्वेश्चंस खूब मिलते हैं आपको। ये सारे क्वेश्चन उस मतलब के हैं, यहाँ से जितने भी क्वेश्चंस अभी आ रहे हैं सारे के सारे ठीक ठाक क्वेश्चन हैं और पूछे जा सकते हैं। ये निकल की टू ए जी एन के साथ रिएक्शन करके निकल प्लस टू और टू ए जी बनाया, तो सबसे पहले तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने पार्टिसिपेट हो रहे हैं, तो कोई सी भी एनोड या कैथोड की रिएक्शन को देख करके आप आइडिया लगा सकते हैं कि कितने इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहीं से देख लूं यहाँ पर, तो आप इससे देख सकते हैं two A G plus plus two electron से बन रहा है टू ए जी। इसी से पता चल रहा है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पार्टिसिपेट हुए हैं वो 2 हुए हैं। अब आप इसका रिएक्शन कोशेंट क्यू लिख लीजिए। क्यू कैसे लिखते हैं, क्यू ऐसे लिखेंगे, इसकी कंसंट्रेशन, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसकी कंसंट्रेशन अपॉन में आएँगे। ये दोनों के दोनों सॉलिड है, सॉलिड की कंसंट्रेशन 1 लेते हैं, सॉलिड का एक्टिव मास 1 होता है, इसकी जगह 1 रख दिया गया। निकल और सिल्वर की कंसंट्रेशन दे रखी थी यहाँ पर, निकल की सिल्वर की। सॉल्व करा, रिएक्शन कोशेंट का वैल्यू निकाल लिया, 4 into ten to the power four आया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 2 हैं, बस अब कुछ बचा नहीं करने के लिए छा करके यहाँ पर और सॉल्व कर दीजिए। ई बराबर E standard Nernst equation minus के zero point zero five nine one upon N log Q होता है। क्यू की वैल्यू आप चार ten to the power four निकाल चुके हो, एन की वैल्यू टू है, प्लेस कर दिया, वन पॉइंट जीरो फाइव दे रखा है क्वेश्चन में, पॉइंट नाइन वन वोल्ट आ गया। इधर देखिए जरा, the cell in which the following reaction occurs, ये एक सेल दे रखा है आपको। सबसे पहले नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स देखिए कितने हुए होंगे, कोई सा भी एक उठा लीजिए, चाहे एनोड का उठा लीजिए, कैथोड का उठा लीजिए। मान लीजिए हमने यहाँ पर इसको ही उठा लिया, यहीं से देख लीजिए आप, आयरन से देखना चाहें तो, तो two F E plus three, इसमें दो इलेक्ट्रॉन जोड़ेंगे तो बन जाएगा two F E plus two, जो उस बात की गवाही दे रहा है कि इसके अंदर यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दो पार्टिसिपेट हुए हैं, चाहे एनोड से देख लीजिए चाहे कैथोड से, दो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं। अगर आप वहाँ से देखेंगे तब भी वही आएगा, टू आई नेगेटिव, इससे बनेगा I two plus two electron, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पार्टिसिपेटिंग दो हो गए। बाकी आपको यहाँ पर ई स्टैंडर्ड सेल दे ही रखा है, टेम्परेचर टू नाइनटी एट दे रखा है, डेल्टा जी पूछा और के सी पूछा, निकल जाएगा। डेल्टा जी के सी आराम से निकल जाएगा। Delta G equal to minus K N F E होता है, क्योंकि सेल उसी को बोलते हैं जो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। Loss in chemical energy equal to increase in electrical work, तो माइनस के एन एफ ई के बराबर होता है। एन दो था, एफ की value nine six five double zero, E naught question में गिवन है, मल्टीप्लाई करा, इतने किलो जूल आ गया। और के सी निकालने के लिए तो log K C equal to N E naught upon point zero five seven relation हमारे पास है, वैल्यूज प्लेस कर दीजिए, एन की वैल्यू टू है, ई नॉट गिवन है, सॉल्व करेंगे, आंसर मिल जाएगा nine point six one six ten to the power seven. Three point seven, why does the conductivity of a solution decrease with dilution? Dilution करने पर जो है वो कंडक्टिविटी क्यों डिक्रीज होती है ये पूछा। कंडक्टिविटी का मतलब स्पेसिफिक कंडक्टेंस, और स्पेसिफिक कंडक्टेंस को जब आप देखें कैसे डिफाइन करते हैं स्पेसिफिक कंडक्टेंस को, तो जब डेफिनेशन देते हैं स्पेसिफिक कंडक्टेंस की तो कुछ इस प्रकार से देते हैं। कापा इक्वल टू होता है सी एल अपॉन ए। ये कंडक्टिविटी सेल के अंदर फिल रहता है इस तरीके से, ये कंडक्टिविटी सेल है, यहाँ पर जो ये इलेक्ट्रोड है उसका क्रॉस सेक्शन एरिया ए होता है, इसकी लेंथ एल होती है, और फिर किस प्रकार से डिफाइन किया जाता है, ऐसे करके डिफाइन करते हैं। इफ एल बराबर वन सेंटीमीटर, ए बराबर वन सेंटीमीटर स्क्वायर, तो कापा बराबर सी के हो जाता है, कापा बराबर सी के हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि specific conductance is the conductance of all the ions present in such a conductivity cell where distance between electrode is 1 centimeter and cross section of the electrode is 1 centimeter square. तो अगर ये एक सेंटीमीटर है और ये भी एक सेंटीमीटर है तो उसके अंदर जो वॉल्यूम भरा होगा वो वॉल्यूम तो वन मिलीलीटर हो जाएगा या वन सीसी हो जाएगा। तो सिंप्लीफाई करने के लिए हम ऐसे बोल देते हैं कि एक मिलीलीटर के अंदर, एक मिलीलीटर सॉल्यूशन में जितने आयंस भरे हुए होते हैं, अगर आप उन सभी आयंस का कंडक्टेंस निकाल लें तो उन सभी आयंस की कंडक्टेंस को स्पेसिफिक कंडक्टेंस कहते हैं। बिल्कुल सिंप्लीफाइड अगर बोला जाए करके तो ऐसे बोलेंगे it is the conductance of all the ions present in one millilitre of solution. एक एमएल में जितने आयन प्रेजेंट होते हैं उसको बोलते हैं। अब इस बात को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर भी मान लिया जाए फॉर एग्जांपल 10 एमएल है और 100 सोडियम आयन है मेरे पास, मैंने इसमें 10 एमएल पानी ऐड कर दिया, 10 एमएल वाटर ऐड करा और अब ये हो गया आयन तो 100 पहले थे, 100 अभी भी हैं, लेकिन वॉल्यूम 10 से बढ़कर के 20 एमएल हो गया, थोड़ा सा ज्यादा हो गया। अब आयन पर एमएल निकाले तो 10 आयन पर एमएल आ रहे हैं, यहाँ पर 100 अपॉन टेन करेंगे, यहाँ पर 100 अपॉन ट्वेंटी करेंगे तो 5 आयन पर एमएल आ रहे हैं। तो डाइल्यूशन करने पर चूंकि नंबर ऑफ आयन पर एमएल कम होते हैं, जब मैं डाइल्यूट करता हूं तो नंबर ऑफ आयन पर एमएल कम होते हैं, इसीलिए स्पेसिफिक कंडक्टेंस भी डिक्रीज होती है, because specific conductance is the conductance of all the ions present in 1 millilitre of solution. चलिए अब आगे चलते हैं, 3.8 देख लेते हैं। Suggest a way to determine del M infinity value of water. क्या सीन है यहाँ पर, <clears throat> अगर आप इसको याद करें, एक्चुअली में क्या होता है कि जब हम यहाँ पर ग्राफ बनाते हैं molar conductance versus under root C का, तो वीक इलेक्ट्रोलाइट में ग्राफ आता है ऐसा, और जब हम बनाते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में, ये बड़े इंपॉर्टेंट ग्राफ हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में ग्राफ बनाते हैं तो वो आती है स्ट्रेट लाइन। अब आप जब यहाँ पर molar conductance at infinite dilution निकालना चाहते हैं तो वीक इलेक्ट्रोलाइट में बहुत दिक्कत होती है निकालने में, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में वो आराम से निकल जाता है। भाई आपने कंडक्टेंस निकाली, इस मोलर कंडक्टेंस निकाली इस कंसंट्रेशन पर, थोड़ा सा पानी डाला, पानी डालने पर मोलर कंडक्टेंस बढ़ गई, नई वैल्यू आ गई, ये रही। फिर आपने फिर पानी डाला, मोलर कंडक्टेंस और बढ़ गई, ये वैल्यू आ गई। बस अब आपको 3-4 एक्सपेरिमेंट के बाद एक्सपेरिमेंट करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद तो आप स्केल लीजिए <clears throat> और स्केल रख करके उसको एक्स्ट्रापोलेट कर दीजिए पीछे तक, <coughs> सॉरी, आप इसको एक्स्ट्रापोलेट कर दीजिए, खींच लीजिए पीछे तक। खींचेंगे तो जहां पर ये कंसंट्रेशन जीरो हो रही होगी, ये जो वैल्यू निकल करके आ जाएगी डेल एम जीरो की वैल्यू आ जाएगी। वीक इलेक्ट्रोलाइट, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में इसे निकालना बड़ा आसान होता है, क्योंकि आपको मुश्किल से 3 या 4 एक्सपेरिमेंट करने, बाकी का काम स्केल कर देगा। लेकिन वीक इलेक्ट्रोलाइट में नहीं हो पाता। वीक इलेक्ट्रोलाइट में आप देख रहे हैं कर्व की फॉर्म में है, ये स्ट्रेट लाइन नहीं है जैसे यहाँ पे स्ट्रेट लाइन था। तो यहाँ पर अगर आप डेल एम इन्फिनिटी निकालना चाहेंगे तो आपको भाई साहब मल्टीपल मल्टीपल टाइम्स एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा, पता नहीं कब तक करना पड़े, आपको लास्ट तक एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा, जो कि इम्प्रैक्टिकल है। इतने सारे एक्सपेरिमेंट कौन करेगा? 100-200 भी अगर एक्सपेरिमेंट करने पड़ गए तो बहुत ज्यादा हो जाता है। तो फिर क्या करें? तो फिर हम कोलराश लॉ का प्रयोग करते हैं। हम कुछ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स उठाते हैं, उनके एक्सपेरिमेंट्स को करते हैं और उनकी हेल्प से वीक इलेक्ट्रोलाइट का हम लोग किसी भी वीक इलेक्ट्रोलाइट का मोलर कंडक्टेंस बाकी काम हम कॉपी पे कर लेते हैं। तो वही हम करने वाले हैं। आपसे पानी का कहा है कि आप पानी का कैसे निकालेंगे। तो पानी में आपको पता है H ion lambda H ion plus lambda O H ion, ये चाहिए आपको।
तो आपको ये कॉम्बिनेशन लाना है, तो आप इस कॉम्बिनेशन से रिलेटेड सोच लीजिए क्या क्या करना पड़ेगा। ऑब्वियसली बात है, एक एसिड लेना पड़ेगा, एक बेस लेना पड़ेगा और एक सॉल्ट लेना पड़ेगा। तो आप क्या काम करिए, एक एसिड लीजिए, एक बेस लीजिए और एक सॉल्ट लीजिए। वही किया गया देखो यहाँ पर, ये रहा 3.8। हम NaOH की निकाल लेंगे, हम HCl की निकाल लेंगे molar conductance at infinite dilution, और NaCl की molar conductance at infinite dilution निकाल लेंगे। बाकी काम कॉपी पे होगा, कोहलराश लॉ से करेंगे। मान लीजिए इसकी वैल्यू एक्स आई, इसकी वैल्यू वाई आई, इसकी वैल्यू जेड आई। मैंने ब्रैकेट में से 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 लिख दिया, लिख दिया मैंने यहाँ पर। First we will determine del M zero of three strong electrolytes like NaOH, HCl and NaCl, and then by the help of Kohlrausch law we can determine del M infinite of water. क्या करेंगे, कर लीजिए, इसको खोल लीजिए। अब इसको कैसे लिखेंगे, lambda Na plus plus lambda OH negative, ये लिख दिया यहाँ पर एक्स है, इसे lambda H plus lambda Cl negative ये रहा वाई है, lambda Na plus lambda Cl negative Z है। मेरे को क्या चाहिए, मेरे को lambda H plus plus lambda OH negative चाहिए। ऑब्वियस सी बात है, आपको इस वाली इक्वेशन में ये वाली इक्वेशन जोड़नी पड़ेगी और ये वाली इक्वेशन घटानी पड़ेगी। क्या करना पड़ेगा, equation one plus equation two minus के थ्री जोड़ लीजिए, इसको उसमें जोड़ लीजिए, इसको घटा लीजिए, कर लिया यहाँ पर। फाइनली क्या आएगा आपको देखिएगा यहाँ पर कि इधर NaCl से NaCl cut गया यहाँ पर, तो लैम्डा एच आयन और lambda O H, lambda H ion और lambda O H ion, lambda H ion और लैम्डा ओ एच आयन। एक मिनट रुकिए, मैं इसको ठीक कर लेता हूँ जरा, एक मिनट रुकिए। ये रहा लैम्डा एच आयन और लैम्डा ओ एच आयन की वैल्यू हो जाएगी, ये वैल्यूज भी जुड़ जाएंगी चूंकि आपने इन दोनों को जोड़ करके इसको घटाया है, तो एक्स प्लस वाई माइनस का जेड करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा। और आपको पता है lambda H ion plus lambda O H ion को हम लोग क्या बोलते हैं, डेल जीरो ऑफ वाटर, और ये निकल करके आ गया मेरे पास molar conductance at zero concentration of water निकल करके आ गया। इस तरीके से आप इसे निकाल सकते हैं। आगे चलिए, यहाँ पर एक तीसरा क्वेश्चन दे रखा है, ये रहा molar conductivity of 0.025 mole per litre methanoic acid. Methanoic acid क्या होता है, मिथेनोइक एसिड होता है HCOH, और इसकी मोलर, इसकी कंसंट्रेशन दे रखी है आपको, सी दे रखा है 0.025, और इसकी मोलर कंडक्टेंस दे रखी है आपको यहाँ पर, डेल एम की वैल्यू दे रखी है ये, और आपको यहाँ पर एच आयन की मोलर कंडक्टेंस दे रखी है, ये वाली वैल्यू है, और H C O O negative की वैल्यू दे रखी है 54.6। आइए सारे के सारे डेटा को यहाँ पर उठा लेते हैं और रख देते हैं। ये रहा 3.9, मोलरिटी दे रखी थी 0.025, डेल एम दे रखा था 46.1, एच आयन का दे रखा है, एच सी ओ नेगेटिव का दे रखा है। सबसे पहले कोलराश लॉ लगा लीजिए, इन दोनों को जोड़ेंगे तो फॉर्मिक एसिड का हमारे पास निकल करके आ जाएगा del Molar conductance at zero concentration निकल करके आ जाएगा, दोनों को जोड़ लिया, ये वाली वैल्यू आ गई। अब अल्फा निकालना है, अल्फा होता है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, वो किसके बराबर होता है, del M upon del M zero. ये वैल्यू 46.1 दे रखी है, ये हमने जोड़ करके भी निकाल दी 404.2, सॉल्व किया, यहाँ पर ये आ गया, यानी कि परसेंटेज में हो गया 11.4%। पहला आंसर हमारे पास आ गया। दूसरा हमसे पूछ रखा था, आपसे डिसोसिएशन कांस्टेंट ऑफ एसिड पूछा है, यानी कि के ए पूछा है। फॉर्मिक एसिड ऐसे डिसोसिएट होता है, C alpha C alpha upon this, C alpha C alpha upon this, cut कुटा करके ये आ गया। अब यहाँ पर आपको पता है अल्फा की वैल्यू इतनी छोटी नहीं है कि नेग्लेक्ट मारी जा सके, तो मैं वन, यहाँ पर वन माइनस अल्फा की जगह वन नहीं लिखने जा रहा, इसलिए मैंने पूरा यहाँ पर सी अल्फा स्क्वायर न लिख करके C alpha square upon one minus alpha लिखा है। कंसंट्रेशन 0.025 क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, वैल्यूज रख दी, alpha one minus alpha solve कर लिया, 3.67 10 टू द पावर माइनस के फोर, ये वैल्यू मेरे पास आ गई। 3.10 ये बोल रखा है if a current of 0.5 ampere flows through a metallic wire for 2 hours then how many electrons would flow through the wire. Physics के अंदर जब करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ते हैं तो फॉर्मूले खूब आराम से आ जाते हैं, बड़े प्रचलित से फॉर्मूले दोनों के दोनों। एक तो Q बराबर I T, जहां पर I current होता है और T टाइम होता है सेकंड्स में, और एक Q बराबर N into E, number of electrons into E का मतलब होता है चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है 1.6 10 रेज टू द पावर माइनस के 19, दोनों को इक्वेट कर दो, I T equal to N into E, I दे रखा है, टी दे रखा है आर में, उसको सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो एक घंटे में 3600 सेकंड बैठते हैं, 3600, एन इंटू इलेक्ट्रॉन का चार्ज, सॉल्व करा, सीधा आंसर आ गया। 3.11 suggest a list of metals that are extracted electroni electrolytically, यानी कि इलेक्ट्रोलिसिस से जिनको अपन आराम से इलेक्ट्रोलिसिस से आ, किसी कैथोड पर डिपॉजिट करवा सके वो मेटल्स बताइए। तो आप अगर देखें तो वाटर से ऊपर जिनके भी रिडक्शन पोटेंशियल होंगे, वाटर से ऊपर जितने लोगों के भी रिडक्शन पोटेंशियल्स होंगे, एल्युमिनियम जिंक के बीच में आता है वाटर, तो एल्युमिनियम का तो नहीं कर पाते क्योंकि एल्युमिनियम का रिडक्शन पोटेंशियल कम होता है और पानी का ज्यादा, लेकिन जिंक का कर पाते हैं। तो जिंक है, उसके आगे लेड है, उसके आगे कॉपर है, उसके आगे सिल्वर है, उसके आगे गोल्ड है, ये सारी की सारी मेटल्स को हम इलेक्ट्रोलिटिकली इलेक्ट्रोलाइट solution लेकर के उसमें प्लेटिनम के इलेक्ट्रोड लगा करके और करंट पास करके डिपॉजिट करा सकते हैं, क्योंकि इन सभी के रिडक्शन पोटेंशियल पानी से ज्यादा है, तो इस बात का ध्यान रखना होगा, पानी से ज्यादा वाले सब यूज होंगे। All the metals having reduction potentials greater than water can be extracted by electrolysis from their aqueous solution, aqueous salt solutions like copper, nickel, gold and silver etcetera. ऐसे करके कॉपर, कॉपर सल्फेट को पानी में घोल लेंगे, प्लेटिनम का इलेक्ट्रोड लगाएंगे, करंट पास करेंगे, कॉपर डिपॉजिट हो जाएगा इस फॉर्म में।
अब ये रिएक्शन दे रखी है यहाँ पर, consider the reaction C R two seven two negative reaction दे रखी है। सबसे पहली बात तो अगर आपसे पूछूं उस रिएक्शन में कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, तो यहीं से पता चल रहा है छह फैराडे चार्ज फ्लो हो रहा है। एक फैराडे क्या होता है? एक फैराडे होता है एक मोल इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज मौजूद होता है उसको बोलते हैं एक फैराडे। तो छह मोल इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज पैदा होगा वो छह फैराडे होगा। तो यहाँ पर छह फैराडे चार्ज फ्लो हो रहा है। छह फैराडे का मतलब six into nine six five double zero coulomb. और यही पूछ रखा था कि इसमें कितने कूलाम्ब इलेक्ट्रिसिटी चाहिए इसको कराने के लिए, तो सिक्स फैराडे चाहिए, यानी कि six into nine six five double zero यहाँ पर हो जाएगा। During electrolysis for one mole of C R two seven six faraday charge is passed, that is six into this. तीनों सवाल ही कुछ अच्छे नहीं थे, ठीक ठीक सवाल थे, कॉम्पिटिशन्स में आने के मतलब के क्वेश्चन तो नहीं है। Write the chemistry of recharging the lead storage battery, highlighting all the materials that are involved during recharging. Actually में NCERT ने डिस्चार्जिंग की रिएक्शन अपनी NCERT में लिखी हुई है और रिचार्जिंग की रिएक्शन नहीं लिख रखी है। अब डिस्चार्जिंग के टाइम पर तो वो जब बिहेव करती है बैटरी तो वो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल की तरह बिहेव करती है, लेकिन जब रिचार्जिंग करते हैं, यानी कि जब उसको उसके, उसको किसी सॉकेट में जोड़ करके बटन ऑन करते हैं, बैटरी की चार्जिंग शुरू करते हैं, तो ऐसी स्थिति में अब उसके अंदर आप बाहर से करंट सप्लाई कर रहे होते हो बैटरी के अंदर, यानी कि इस वक्त वो बिहेव कर रहा होता है इलेक्ट्रोलिटिक सेल की तरह। अब उसके अंदर इलेक्ट्रोलिसिस हो रहा होता है, यानी कि सारे के सारे फिनोमेना उल्टे हो रहे होते हैं। जो चीज पहले अगर एनोड पे हो रही थी वो चीज अब कैथोड पर हो रही होगी, और जो चीज कैथोड पर हो रही थी वो चीज एनोड पर हो रही होगी, ठीक फिनोमेना उल्टा होना शुरू हो जाएगा। तो आप लेड स्टोरेज बैटरी में जो रिएक्शंस कैथोड पर देखी थी उसे एनोड पर शिफ्ट कर दीजिए, जो एनोड पर देखी थी उसे कैथोड पर शिफ्ट कर दीजिए, उल्टा कार्यक्रम होगा वहां पर। वहां पर अगर आप देख रहे होंगे तो लेड सल्फेट से वहां पर पहले लेड से लेड सल्फेट बनाया है और वहां पर लेड से लेड सल्फेट बनाया है, और, और क्या होगा यहां पर PbSO4 plus water से बनेगा PbO2 plus SO4 two negative plus four H N plus two electron. Reactions ठीक उल्टी हो जाएंगी वहां पर। और PbSO4 दो इलेक्ट्रॉन लेकर के यहां पर बनाएगा Pb plus SO4 two negative. ये पूछ रखा था suggest two materials other than hydrogen that can be used as fuels in fuel cell. तो फ्यूल सेल के अंदर जो डिस्कशन हो रखा है NCERT में वो H two O two fuel cell का हो रखा है। एक तरफ से तो O2 ही जाएगी कंबशन कराने के लिए, एक तरफ से हाइड्रोजन गैस हम पास कराते हैं, हाइड्रोजन गैस जलती है, H2O produce होता है और जो उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है उससे हम दूसरे अपने जरूरी काम करते हैं। जो फ्यूल सेल है उसमें एक चीज का ध्यान रखा जाना चाहिए कि जो भी आप वहां से दूसरा फ्यूल वहां से दूसरे एंड से डाल रहे हैं जलाने के लिए, वो पॉल्यूशन न करें। आप अगर H2O2 cell की अगर एडवांटेजेस देखेंगे तो H2O2 cell की फ्यूल सेल के एडवांटेजेस में दो एडवांटेजेस सबसे बढ़िया है। सबसे पहला तो कि वो डिस्चार्ज कभी नहीं होता और उसकी एफिशिएंसी 50% तक रहती है उस बैटरी की। और दूसरे उसकी एडवांटेज ये होती है कि वो पॉल्यूशन फ्री इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। तो उस लिहाज से अब डालने को तो दूसरे एंड से आप कोई सा भी फ्यूल यूज कर सकते हैं, मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, कुछ भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हमें एक ऐसा फ्यूल यूज करना चाहिए जो पॉल्यूशन ज्यादा ना करे। तो जो पॉल्यूशन ज्यादा ना करे तो कोशिश करनी चाहिए उसमें कम कार्बन एटम रहे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। इसलिए मीथेन कम कार्बन है इसके अंदर, मिथाइल अल्कोहल, इन दो को आप सजेस्ट कर सकते हैं ऑल्टरनेटिव फ्यूल के रूप में अगर आपके पास हाइड्रोजन की व्यवस्था नहीं है तो। Explain how rusting of iron is envisaged as setting up of an electrochemical cell. तो यहाँ पर जो मैंने पूरा पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको यहाँ से सीधा इसका स्क्रीनशॉट लेकर के भी कर सकते हैं। होता क्या है एक्चुअली में पूरा मैं आपको इसका पहले आप, पहले आप इस, इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस पूरे पेज का पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं भी आपको उसमें दिखाऊँगा इसमें हो क्या रहा है। पहले आयरन ऑक्सीडाइज होता है Fe plus two plus two electron में, और इसका जो ई नॉट रहता है यहाँ पर, इसका जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है वो रहता है यहाँ पर 0.44 वोल्ट, यानी कि अगर रिडक्शन पोटेंशियल की टर्म्स में लिखेंगे तो माइनस के 0.44 वोल्ट हो जाएगा इसका। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद पहले इतने सेक्शन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आपको इसके बारे में बताता हूं कि यहां पर क्या हो रहा है। पहले इतने सेक्शन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड देन ये रहा दूसरा सेक्शन ये है, इसका भी अब आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिया होगा आप लोगों ने। इसकी जो वैल्यू है यहां पर वो है 1.23 वोल्ट प्लस में रिडक्शन पोटेंशियल है 1.23 वोल्ट। कॉरोजन में होता क्या है ये एक बार देख लेते हैं। कॉरोजन के केस में जो मेटल होती है, ये जो मेटल होती है, कॉरोजन हमेशा रफ सरफेस पे बहुत अच्छा होता है, स्मूथ सरफेस पर कम चांसेस होते हैं, रफ सरफेस पे ज्यादा होते हैं। माना इस पे स्क्रैचेस पड़ गए तो माना इस पे यहाँ पर स्क्रैचेस पड़ गए हैं ऐसे करके, तो जैसे स्क्रैच पड़ेंगे तो उसमें यहाँ पर छोटी छोटी आप देखेंगे तो छोटी छोटी कैविटीज दिखाई देंगे ऐसे करके, ऐसे छोटी छोटी कैविटीज बन जाएँगी। अभी वो ज़्यादा अच्छी नहीं दिख रही होंगी, मैं इनको थोड़ा बड़ा बनाता हूँ तो आपको ज़्यादा अच्छी कैविटीज दिखाई देंगी। एक कैविटी बनाता हूँ, थोड़ी बड़ी सी कैविटी बनाता हूँ, ये यहाँ पे थोड़ी ऐसी कैविटी बन जाएगी। अब इसके ऊपर मॉइस्चर आकर के बैठ जाएगी, तो मॉइस्चर आकर के इसके ऊपर बैठ गई, ये पानी है। अब अगर आप देखें तो पानी खुद अपने आप में एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, बहुत अच्छा तो ब्रेक होता नहीं, क्योंकि पानी का के डब्ल्यू आपको मालूम है, पानी का के डब्ल्यू होता है ten to the power minus के फोर्टीन। अगर शुद्ध पानी भी हुआ तो एच आयन और ओ एच आयन अगर देगा भी तो आपको मालूम है एच आयन की concentration ten to the power minus seven M से ऊपर जाएगी नहीं।
जो कि बहुत अच्छी एच आयन कंजर्वेशन नहीं है। तो यहाँ पर एनवायरनमेंट के अंदर मौजूद जो CO2 होती है वो अपना चमत्कारी प्रभाव दिखाती है और वो H2O के साथ कंबाइन होकर के बना देता है H2CO3 carbonic acid, जिसका डिसोसिएशन कांस्टेंट पानी से तो ठीक ही होता है, तो ये H ion और HCO3 negative में टूट जाता है और यहाँ अब H ion HCO3 ion चमक रहे होते हैं ऐसे करके। अब यहाँ पर आयरन होता है ऑक्सीडाइज, आयरन ऑक्सीडाइज होकर बनाता है Fe plus two plus two electron. दो आयरन ऑक्सीडाइज हो गए, two Fe plus two plus two electron, और ये बड़ी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है। स्पॉन्टेनियस क्यों है? तो आप अगर देखें तो उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो होता है वो प्लस के पॉइंट फोर फोर वोल्ट है, जो कि स्पॉन्टेनियस आयरन का ऑक्सीडेशन है, इस बात का प्रमाण है, इस बात का पुख्ता सबूत है कि आयरन ऑक्सीडाइज होगा। अब क्या होता है कि यहाँ पर ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं <clears throat> इसके अंदर एक चीज और होती है, इस पानी के अंदर ऑक्सीजन भी डिसॉल्व रहती है। डिसॉल्व ऑक्सीजन, पानी के अंदर ऑक्सीजन आराम से डिसॉल्व हो जाती है, डिसॉल्व O2 भी रहती है। तो ये O2, ये जो O2 है वो प्लस ये H ion, इन दोनों की ही इलेक्ट्रॉन लेने की प्रवृत्ति होती है। ये दोनों ही इलेक्ट्रॉन को रिसीव करते हैं और इलेक्ट्रॉन को रिसीव करते हैं, ये O2 भी और H ion भी, दोनों के दोनों यहाँ पर ये O2 भी और H ion भी, ये जो चार इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर निकले थे, ये जो चार इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर निकले हैं, ये दो, दो यहाँ पर मुझे फोर कर देना चाहिए बैलेंस करने के लिए, इसको मुझे फोर कर देना चाहिए। जो चार इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर निकले हैं, इन चार इलेक्ट्रॉन्स को पिक कर लेते हैं और यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन्स को पिक करके ये रहा four H ion plus O two plus four electrons gives two H two, और ये बनाते हैं यहाँ पर पानी वापस। और आप इस रिएक्शन का अगर ई नॉट देखेंगे तो उसकी वैल्यू है 1.23। आप दोनों को देख लीजिए ध्यान से, ये वाला काम तो हुआ है यहाँ पर ऑक्सीडेशन का और ये वाला काम जो हुआ है यहाँ पर ये हुआ है रिडक्शन का। अगर आप दोनों को जोड़ देंगे तो नेट सेल की रिएक्शन निकल करके आ जाएगी, वो रिएक्शन हो जाएगी ये। अब अगर आप इसका पोटेंशियल निकालेंगे तो आपको मालूम है ये कैथोड की तरह वर्क कर रहा है, ये वर्क कर रहा है कैथोड की तरह, और इससे पीछे वाले पेज पर जो एनोड पर रिएक्शन हुई है, एनोड पर हुआ है Fe से बना है यहाँ पर Fe plus two plus two electron. तो अगर आप दोनों को जोड़ करके सेल बनाएँगे तो एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बनेगा जिसका पोटेंशियल जब आप निकालेंगे तो ई स्टैंडर्ड सेल निकालने के लिए E standard cathode minus E standard anode करना पड़ता है। कैथोड का 1.23 और एनोड का रिडक्शन पोटेंशियल माइनस के 0.44 है, तो 1.67 आ जाएगा ये। और इसकी वैल्यू 1.67 प्लस में आ रही है, जो इस बात का प्रमाण है, प्लस में वैल्यू आने का मतलब ये इस बात का पुख्ता सबूत है कि ये रिएक्शन, यानी कि जब आयरन के ऊपर मॉइस्चर मौजूद हो तो वो अपने आप को रस्ट कर लेगा, अपनी रस्टिंग करवा लेगा, क्योंकि इसका जो ई नॉड सेल है उसकी वैल्यू प्लस के 1.67 है, यानी कि इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जब आप डेल्टा जी नॉट निकालेंगे माइनस के एन एफ ई नॉट करेंगे तो डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव आएगी, जो इस बात को प्रूफ करता है कि थर्मोडायनेमिकली इस रिएक्शन को हो जाना चाहिए। तो पूरे प्रोसेस के दौरान अभी यहाँ पर इसके बाद आगे क्या होगा वो भी देख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर आयरन अभी फर्दर ऑक्सीडाइज होगा, अभी यहाँ पर आयरन जो है फर्दर ऑक्सीडाइज होगा ऐसे करके, ये आयरन यहाँ पर फर्दर ऑक्सीडाइज होगा ऐसे करके, ये आयरन अपने आप को फर्दर ऑक्सीडाइज करेगा, ये बनाया आयरन अपने आप को भी यहाँ पर फर्दर ऑक्सीडाइज करेगा, फर्दर ऑक्सीडाइज करके आयरन अपने आप को बनाता है Fe plus three में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पर ये जो आपका Fe बना <clears throat> Fe plus two में कन्वर्ट हो गया। अभी Fe plus two further अपने आप को ऑक्सीडाइज करके Fe plus three में कन्वर्ट करेगा। अभी Fe plus two जो और डिजॉल्व ऑक्सीजन वहां पर मौजूद है, जो और डिजॉल्व ऑक्सीजन वहां पर मौजूद है, Fe plus two अपने आप को उस डिजॉल्व ऑक्सीजन से अभी ऑक्सीडाइज करा करके बनाने वाला है Fe plus three, साथ में बनाएगा यहाँ पर एट एच आयन। अभी इस रिएक्शन को बैलेंस करेंगे अपन। और उसके बाद ये जो Fe plus three है, ये Fe plus three जो वहां पर पानी जो एक्स्ट्रा मौजूद होगा, यहाँ पर मेंशन नहीं किए गए हैं, बताए नहीं गए हैं कितने पानी है वो, और वो अपने आप को यहाँ पर Fe two O three dot X H two में कन्वर्ट कर लेगा। आइए देख लेते हैं, अगर मैं पूरी पूरी रिएक्शंस आपको दिखाऊं तो क्या क्या रिएक्शंस हो रही हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले CO2 पानी में घुल करके H2CO3 बनी, इसी H2CO3 ने अपने आप को ब्रेक करके HN और बाइकार्बोनेट आयन बनाया, जिससे कि वहां पर जो पर पानी इकट्ठा हुआ था उसके अंदर आयन जनरेट हुए। फिर आयरन ने अपने आप को ऑक्सीडाइज कराया, इसका ई स्टैंडर्ड जो था माइनस के पॉइंट फोर फोर वोल्ट था रिडक्शन पोटेंशियल टर्म्स में अगर लिखा जाए तो। फिर O2 ने और HN ने वो जो चार इलेक्ट्रॉन थे उनको पिक किया अपने आप को और अपने आप को पानी में कन्वर्ट किया, इसका ई स्टैंडर्ड 1.23 था। मैंने आपको बोला दोनों को जोड़ देंगे तो जो नेट सेल की रिएक्शन निकल करके आ जाएगी, जिसका पोटेंशियल 1.67 वोल्ट आने वाला है। फिर जो ये आयरन है, ये आयरन अपने आप को और जो वहां पर डिजॉल्व ऑक्सीजन थी उससे और पानी से रिएक्शन करा करके अपने आप को और ऑक्सीडाइज कर रहा है और Fe plus two को अपने आप में Fe plus three में कन्वर्ट कर रहा है, Fe two O three में कन्वर्ट कर रहा है। और ये जो Fe two O three है, जो वहां पर पानी एक्स्ट्रा जो पानी मौजूद है उसके साथ रिएक्शन करके अपने आप को हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड में कन्वर्ट कर रहा है। साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि आयरन के ऊपर जब पानी इकट्ठा हो जाता है तो वहां पर एक इलेक्ट्रोकेमिकल फिनोमेना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से वहां पर एक इलेक्ट्रोकेमिकल एक सेल बन रहा है, जिसकी वजह से आयरन का ऑक्सीडेशन हो रहा है। This is all about in text question. अगले वीडियो में आपके साथ मिलते हैं जिसमें हम NCERT के एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चंस को करेंगे। नमस्कार।